Hello class first, today we will read chapter 21 means of transport तो देखिए हम लोग एक जगह से दूसरी जगह तो जाते हैं और एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए हम अलग-अलग टाइप के विकल्स यूज़ करते हैं अगर हमें land पर जाना हो तो हम यूज़ करते हैं car, bus, bike, auto, cycle है ना और अगर हमें air के तुरू जाना हो यानि कि long distance अगर हमें cover करना है तो हम कैसे जाते हैं by plane और इसी तरीके से हम अगर दूसरे countries में भी जाना चाहते हैं तो हम कैसे जा सकते हैं by ships यानि कि water के तुरू तो इस तरीके से हम तीन तरीके के transports जो है वो use करते हैं यानि कि कुछ जो transport जो land के उपर चलते हैं कुछ air में और कुछ water के उपर तो हम इस chapter में पढ़ने वाले हैं different types of transport we go from one place to another by different pickles हम एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए तरह तरह के विकल्स जो है वो use करते हैं these pickles are also used to carry goods और ये जो विकल्स होते हैं ये हमें ले जाने के अलावा हमारे जो भरी भरी सामान होता है जिसको हम अपने उपर रख कर तो नहीं जा सकते हैं तो उनको भी ये carry करते हैं एक जगह से दूसरी जगह पहुचाने का काम करते हैं they can be used on land in water or in the air और ये land पर भी use होते हैं water में भी use होते हैं इसके अलावा air में भी चलते हैं so means of land transport अब हम कुछ transport ऐसे देखेंगे जो की land के ओपर चलते हैं in cities, cars, buses, scooters, motorcycles, cycle, rickshaw and auto rickshaw are the main means of land transport अगर हम cities में देखते हैं तो हमें ये सारे vehicles जो हैं वो देखने के लिए मिलते हैं अब ये आपको करना क्या है यहाँ पर एक आपको छुटी से exercise दी हुई है write the name of these vehicles in the given blanks अब यहाँ पर जो आपको pictures देऊ हैं आपको इनको identify करना है और ये जो vehicles यहाँ पर जिनके pictures देऊ हैं उनके name आपको यहाँ blank space में note down करने हैं Okay, in villages, bicycles, tanga, block carts and tractors are the main means of land transport और अगर कभी गाओ गए होंगे तो आपने देखा होगा कि जो animals होते हैं वो एक बड़ी सी cart लेकर के वो चलते हैं जिनको बोला जाता है टांगा, तो वहाँ गाओं में आपको यह सारी चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी ज्यादा तर लोग जो हैं क्योंकि गलियां काफी पतली होती हैं तो cycle यूज करते हैं, tongas यूज करते हैं, block carts यूज की जाती है, tractors जो है आपने देखा होगा, field जो होती है, land जो होती है, उसको जोतने के लिए tractor यूज किये जाते हैं अब आपको करना क्या है, यह जो transports यहाँ पर आपको दिये हुए है, means of transport जो की villages में आपको देखने को मिलते हैं अब इनके names आपको यहाँ पर note down करने हैं, write the names of the vehicles in the given blanks ओके, now next, all the means of road transport have wheels to move on land, so they are called vehicles तो जो land के ओपर जो transport चलते हैं, road के ओपर जो transport चलते हैं, आपने देखा होगा, लगबग सारे ही transport जो होते हैं उनके अंदर, उसके ओपर क्या होता है, उसमें लगे हुए होते हैं wheels, यह देखिए, आपर different type के wheels आपको दिखाई दे रहे हैं तो यह जो wheels लगे होते हैं, इसी की वज़े से इनको vehicles कहा जाता है अब आते हैं, trains, trains run on tracks laid on the ground आपने देखा होगा, railway track तो देखा है, train जो है उस track के ओपर चलती है और they are also an important means of land transport, यह भी बहुत ही important means of transport है अगर हमें long distance cover करना है, तो हम cycle से तो नहीं जा सकते, हम motorcycle से नहीं जा सकते तो हम क्या use करेंगे, हम use करते हैं train उसके बाद आजाते हैं means of air transport, जो कि आपने देखा होगा आस्मान में उड़ते हुए अब आपको करना क्या है, again यहाँ पर आपको identify करनी है, pictures और उनके name यहाँ पर blank space में लिखने है write the names of these means of air transport in the given blanks okay, now turn to page number 73 last हमारे आजाते है means of water transport boat sail on water आपको यह तो पता है, boats चलती है, water के उपर and a large boat is called a ship और जो बहुत बड़ी सी boat होती है, उसको बोलते हैं ship अभी आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको फिर यह pictures दिये हुए है, उनको identify करना है इसमें आपको बताना है कि ship कौन सी है और boat कौन सी है तो यह आपको यहाँ पर लिखना है, this was your chapter, your chapter is finished अभी आपको करना क्या है, different type के आपको जो means of transport यहाँ दिये हुए है उनके pictures collect करने है, आपको तीनों को अलग-अलग लिखना है land transport और land transport के pictures आप उसमें पेस्ट करेंगे then आपको पेस्ट करना है, water transport वो आप उसमें पेस्ट करेंगे और उसके बार air transport, okay left side के पेस्ट पर आप pictures पेस्ट करेंगे और right side में लिखेंगे उनके names in next class we will do exercises of this chapter, till then bye bye